फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? होप आप सब अच्छे होंगे। आज मैं आपको बाजू के आगे मोहरी पर जो Ambrella लगती है उसका Draft दे रही हूँ। ये बहुत ट्रेंडी में है बाजू और देखने में बहुत सुंदर लगती है और पहनने में भी बहुत सुंदर लगती है। ये तीन चार साल के बच्चे की फ्रॉक की बाजू का Draft दे रही हूँ, जिसकी लंबाई है, टोटल है लंबाई आठ इंच। उसमें से हम साढ़े छः इंच प्लस एक इंच बाजू की लंबाई रखेंगे, जिसमें रह जाएगी ये साढ़े छः इंच, ठीक है। प्लस एक इंच सिलाई हक रखेंगे जो Ambrella जोड़ने में और आर्म होल पर बॉडी के जोड़ने पर आधा इंच उसमें प्लस होगा और आधा इंच Ambrella आगे जो लगेगी उसमें प्लस होगा। और मोढे की चौड़ाई जो है, बाजू की चौड़ाई छः इंच है। जैसे बॉडी पर हम पाँच इंच लेते हैं तो ये एक इंच ज़्यादा लेनी पड़ती है। मैंने आपको Draft पर भी बताया हुआ है। और मोरी है इसकी साढ़े तीन इंच। जो Front में Ambrella लगेगी वो लगेगी दो इंच, जहाँ ढाई इंच की Ambrella हम मतलब कि तैयार होगी, इसमें आधा इंच सिलाई हक लेंगे। टोटल लंबाई आठ सवा आठ इंच तैयार हो जाएगी, ठीक है। और इसमें हम पहले बाजू की लंबाई लेंगे और इसकी चौड़ाई, लंबाई सात साढ़े सात इंच हो गई और चौड़ाई छः इंच हो गई। ये हमने खाना बना लेना है। ये लिख रही हूँ साढ़े सात इंच लंबाई और छः इंच इसकी चौड़ाई, ये भी साढ़े सात इंच और ये छः इंच खाना बना लेना है। और ढाई इंच की हमने इसमें गुलाई डालनी है। इसको ऐसे सिंपल बाजू का Draft बनता है। ये पहले हाफ करके इसमें ऐसे, और ये वाली बाजू का Draft हो गया। नीचे वाली गुलाई जो Front में लगती है और ये बैक में लगती है। और यहाँ साढ़े तीन इंच लेके मोरी मैंने बताया हुआ है और इसको हमने मिला लेना है। जैसे आप तीन इंच मोरी रखते हो तो साढ़े तीन इंच रख लो सिलाई हक, और यदि साढ़े तीन इंच मोरी रखते हो तैयार तो आधा इंच प्लस करके चार इंच रख लो, ठीक है। साढ़े तीन इंच ये मोरी हो गई। अब हम इसके आगे जो Ambrella लगेगी उसका Draft दे रही हूँ। जी हमने इक्वल लेना होता है। मैंने आपको बताया था ना, जो आर्म होल पर भी Ambrella लगती है ना, सेम उसी जैसा है ये Draft.
ये हमने इक्वल लेना है, हमेशा Ambrella काटने के लिए इक्वल लेते हैं, लंबाई चौड़ाई एक तरफ लेते हैं, ठीक है, चारों तरफ एक जैसी लेते हैं। ये जो मोरी है ना, इसको डबल करके, मैं आपको अभी अखबार पर भी कटिंग बताती हूँ। ये डबल करके इस, इसमें हमने ये वाली गुलाई डाल लेनी है, ये वाली, ठीक है, ये वाली गुलाई डाल लेनी है, ये और ये एक जैसी होनी चाहिए। और फिर हमने लेंथ रख लेनी है, जैसे जहाँ हमने तीन इंच लेंथ रखनी है तो इधर से निशान लगा के तीन इंच का, और इधर टोटल देख लेनी है कितनी बनती है, और यहाँ से हमने निशान लगाते जाना है। ये हमने निशान लगाते जाना है और ये हमारी Ambrella तैयार हो गई, ठीक है। ये जो Front में लगती है वो Ambrella तैयार हो गई। ये तीन इंच लेंथ है, ठीक है, और ये जो बाजू की मोरी है उसको डबल करके जितना आता है ये वाली हमने ले लेनी है। जैसे चार है तो उसका डबल करके यहाँ दो आएगा, ठीक है। और ये हो गया Draft. और अब मैं आपको बाजू की कटिंग बताती हूँ। जैसे ये हमारी लंबाई है, साढ़े सात इंच लंबाई हो गई और चौड़ाई छः इंच हो गई। ये मैंने लंबाई ली है और ये चौड़ाई ऐसे डबल कर ली है। और यहाँ से हमने ढाई इंच का खाना बना लेना है, जैसे मैंने आपको यहाँ बताया है, ढाई इंच का यहाँ खाना बना लेना है और यहाँ से तिरछी लाइन लगा के इसका हाफ कर लेना है, ठीक है। जितना भी हाफ आता है हाफ कर लेना है। और ये हमारी सिंपल बाजू का Draft हो गया। और यहाँ से हमने साढ़े तीन इंच लेके यहाँ हमने तिरछा मिला देना है, ठीक है। ये हमारा सिंपल बाजू का Draft है, ठीक है। मैं आपको कटिंग करके बताती हूँ। ये वाली गुलाई पहले कटती है और ये वाली गुलाई बाद में कटती है। सिंपल बाजू का Draft है, मैंने पहले भी आपको ये सिखाया हुआ है।
ये देखो, ये बाजू का Draft हो गया सेम। और अब हमने आगे जो Ambrella काटनी है ना, ये हमने एक जैसा ये वाला लेना है, ठीक है। और जैसे तीन इंच तैयार है ना, तो अब छः इंच ले लो, ज़्यादा से ज़्यादा छः इंच ले लो और उसका डबल कर लो। ये वाला पीस हो गया। ऐसे हमने पहले लंबाई रोक डबल करना है और फिर हमने चौड़ाई रोक डबल करना है, ठीक है। और फिर इसको ऐसे रख के, ठीक है, आप सांझा पासा इधर रख लो उधर रख लो, कोई बात नहीं, लेकिन जो जो गलाई है ना ये जहाँ डालनी है सांझे की तरफ, ठीक है। और इसको बाजू को हमने ऐसे डबल कर देना है। ये जो बाजू की मोरी है हमने ऐसे डबल कर देना है, ठीक है। और इसको हमने ऐसे रख लेना है, ये ऐसे, ठीक है। ये अपने आप यहाँ निशान लग जाता है, ठीक है। ये वाला निशान लग गया। ध्यान रखना है ये वाली और ये वाली एक जैसी हो लंबाई, और इधर से भी इधर से भी, ठीक है। थोड़ा कम ज़्यादा हो जाए तो भी कोई बात नहीं, लेकिन Ambrella ज़्यादा अच्छी आती है यहाँ से एक जैसा हो, ठीक है। और यो ये लंबाई हमने लेनी है ना आगे काटने के लिए, ये वाली ज़रूर हमने एक जैसी लेनी है। जैसे ये तीन इंच हो गया और इधर से नाप लेना है, ये छः इंच हो गया और छः छः इंच का हमने ये निशान लगा देना है। मेरे पास अखबार थोड़ा कम था इसीलिए थोड़ा सा कम आया है। ये देखो मैं आपको बता रही हूँ, जैसे जहाँ से आपने तीन इंच लेना है और इधर टोटल देख लो कि कितना आ रहा है, ठीक है। यहाँ से तीन इंच लेके टोटल देख लो कितना आ रहा है। तो ऐसे हमने ऐसे करके गुलाई अच्छी डल जाती है। इधर से डालोगे ना तो थोड़ी मुश्किल आ जाती है। जैसे तीन तीन इंच जहाँ से निशान लगाओगे, जहाँ से तो लग जाएगा, जहाँ से लगाओगे तो थोड़ी मुश्किल होगी, ठीक है ना। और ऐसे तीन इंच जहाँ जितना आपको चाहिए लेके टोटल देख लो कितना हुआ, और यहाँ ऐसे करके गुलाई डाल देनी है, ठीक है। और फिर हमने ये वाली गुलाई काट देनी है और ये वाली भी गोल वाली, ये वाली गुलाई काट देनी है, ठीक है। ये हो गई हमारी Ambrella तैयार। और ये वाली हमारी यहाँ लग जाएगी, यहाँ ऐसे, ठीक है। ये वाली बहुत सुंदर लगती है, ऐसे अटैच हो जाएगी, ऐसे करके ऐसे अटैच हो जाएगी। ये देखो, ये वाली ऐसे अटैच हो जाती है Ambrella. ठीक है, देखो देखने में भी कितनी सुंदर लग रही है। ठीक है ना, जब सिल जाती है तो बहुत सुंदर लगती है। ये हो गया हमारा Ambrella कट का Draft. ये वाली देखो, ये वाली ऐसे करके लग जाएगी, ये ऐसे करके जब अटैच होगी ना, ऐसे करके ऐसे करके अटैच होगी तो बहुत सुंदर लगती है ये वाली Ambrella कट बाजू। और ये मेरा हुआ Draft कंप्लीट। मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.